असलाम निक्तों वेलकम टू वीजा इंफो चैनल बाय प्रोस्पारिटी ग्रूप हमारा आज का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही डिमांडिंग टॉपिक है जिसके बारे में सबसे ज़यदे हम से पूछा जाता है और कुईरी जाती है हम इस इंपॉर्टेंट्न टॉपिक को डिसक्स करेंगे इस टॉपिक में आज इन चीजों पर हम बात करेंगे उसे पहले है what is विजट Wीजा के विजट वीजा होता क्या है second हम बात करेंगे why to apply visit visa कि visit visa apply किस किस मकसद से किया जाता है number three what are the documents required for visit visa के visit visa apply करने के लिए कौन से documents important हैं जो required होते हैं number four पर हम बात करेंगे documents to be maintained के कौन से document ऐसे हैं जोने maintain किया जा सकता है और करना जरूरी है number five पर हम बात करेंगे visa officials review and number six पर बात होगी के what if your visa is rejected or banned आपको क्या करना चाहिए तो let's start our video तो सबसे पहले हम बात करेंगे what is visit visa visit visa क्या होता है जैसा कि नाम से जाहर है कि आप किसी भी country में visit करना चाह रहे हैं visit का मतलब जाना चाह रहे हैं देखने के लिए घुमने के लिए करने के लिए किसी भी मकसद के लिए तो उस country में जाने के लिए जो permission required होती है जो documented होती है उसे हम visit visa कहते हैं visit visa बहुत तरह से आपको मिलता है e visa भी होता है stamped visa भी होता है sticker visa भी होता है हर country का visit visa देने का अपना एक तरीका है तो visit visa किसी भी country में जाने के लिए आपको जो एक legal permission required होती है उसे visit visa कहा जाता है और visit visa एक short term basis visa होता है जिसके अदर एक time limit mention होती है हाँ वो 10 दिन हो महीना हो दो हो चार हो छे हो एक साल हो बट वो time defined होता है कि इतने अर्से का यह visa है और इतने अर्से में जो भी मकसद आपने बताया है उस country को या उस visa officer को के जी मैं इस मकसद के लिए आपके country में visit करना चाह रहा हूँ वो काम होने के बाद मैं वापस अपने country में आ जाओंगा यह permanent नहीं होता यह short term basis पर visa मिलता है अब आगे बात करते है why to apply visit visa visit visa क्यों apply किया जाता है एक बहुत main misconception है डाउंट है लोगों को कि जी visit visa जो apply किया जाता है वो सिर्फ सेहाथ गुमने परने टूरिजम के लिए apply किया जाता है क्योंकि इसके नाम से जाहर है visit तो देखिए visit किसी भी मकसद के लिए किया जा सकता है आप कहीं किसी शहर विजट करते हैं, आप घुमने परने के लिए भी कर सकते हैं, आप वहां खरीदारी के लिए पर जा सकते हैं, किसी बिजनस मेटिंग के लिए पर जा सकते हैं, इसी तरह किसी कंट्री में जब आप विजट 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 करते हैं, इसकी बहुत सारी विजसे को बताएंगे मैं आपके कंट्री का साथ रीजन देना जगरी होता है कि मैं क्यों अपलाई कर रहा हूं तो मैं तूरिजम के लिए कर रहा हूं दूसरा रीजन हो सकता है तो आप किसी कंट्री में, डॉक्टर ने आपको यहां से रिकमेंट किया है, या फुलाँ कंट्री में जाएं, और वहां जाके अपना बैडिकल ट्रीक्मेंट कराएं, को सरजरी करवाएं, कोई सेकंड ओपिनियन के लिए, आप कोई best hospital या doctors है, आप उन्हें जाके चेक करवाएं, तो आप medical reason की basis पर भी, आप visit visa apply कर सकते हैं, there is no medical visa, कोई medical visa नहीं होता, कि आप उसकी category में visa apply करें, तो आप visit visa ही apply करते हैं, but reason जो आप visa officer को देते हैं, वो आप बताते हैं, कि for this medical reason, I am applying for the visit visa of your country, आपके relatives किसी country में रहते हैं, आप किसी funeral पर जाना चाह रहे हैं, आप किसी ceremony पर जाना चाह रहे हैं, आप किसी celebration, किसी holidays पर आप जाना चाह रहे हैं, तो उसका reason होगा family visit, तो आप apply visit visa ही करेंगे, लेकिन आप visa officer को convince करेंगे, कि my family is there, और ये उसके सारे पूर्स है, और मैं इस funeral पर, या इस celebration पर, किया होलिडेज पर, या मेरा कोई relative deathbed पर है, उसे देखने के लिए मैं जाना चाह रहा हूँ, और मैं apply visit visa कर रहा हूँ, आप visit visa किसी business purpose के लिए apply कर सकते हैं, आप किसी business meeting के लिए जा रहे हैं, किसी business conference के लिए जाना चाह रहे हैं, किसी business deal को finalize करने के लिए जाना चाह रहे हैं, आप को business की नई opportunity सीक उस country में करना चाह रहे हैं, तो तब भी आप visit visa ही apply करेंगे, there is no business visa, आप visit visa ही apply करेंगे और आप visa officer को reason देंगे, कि these are the reasons why I am trying to visit your country और आप उसके proofs evidences documents साथ में देंगे, तो यह सारी वो वजुहात हो सकती हैं जिनकी वजह से visit visa apply किया जाता है, अब discuss कर लेते हैं इसमें सबसे main और important topic, वह है documents required to visit visa, आप यह देख रहे हैं कि हम किसी country का नाम नहीं ले रहे हैं, हम just visit visa की बात कर रहे है, visit visa for any big country, big country का मतलब यह के वो country जहां का visit apply करने के लिए आपको धेरों documents की requirement होती है, यहां कतन हम बात उन countries की नहीं कर रहे हैं, जो easy countries हैं जहां पर इतने ज्यादे documents required नहीं होती, यहां हम specifically बात कर रहे है about the big countries, जैसे US है, UK है, Canada है, Australia, Shenzhen countries है, जो easily visa नहीं देते, जिनका एक set of documents requirement होती है, और proper, organized, authentic documents जब तक ना हो, visa officer को जब तक आप convince ना करें, so it's very difficult to get the visa, तो हम उन specific countries के documents requirement की बात कर रहे हैं, तो main documents जो almost तमाम countries के 19-20 के difference के साथ बराबर ही होते हैं, almost यही documents required होते हैं, कहीं थोड़ा बहुत difference ज़रूर हो सकता है, but the major list of all these documents requirement is this, जिसमें सबसे पहले traveling document आपका required है, जिसे हम passport कहते हैं, almost तमाम countries में, आप visit visa जब apply करते हैं, तो आपका passport की जो expiry है, कम as come six months and above होनी चाहिए, छे मेने के अंदर-अंदर आपका passport expired ना हो रहा हो, उसके बाद आपका valids या NIC requirement होता है, उसके बाद अगर आप business कर रहे हैं तो आपके business documents required होने, like आपके business proofs जो भी है, आपका business, certificate, आपका Chamber of Commerce का membership card, और आपकी कोई भी business evidences proofs है, transactions with other companies, कोई deals, कोई certificates, कोई agreements, तो जितनी भी ज्यादा ज्यादा चीज़ें होंगी आपके business को proof करने के लिए, उतना ही आपका business profiler, वो strong show होगा visa officer के लिए, अगर आप business नहीं कर रहे हैं, आप job कर रहे हैं, तो फिर आपके job related सारे documents and evidences required होंगे, like आपका job appointment letter, आपका offer letter, आपका कोई भी company के साथ agreement जो होगा होगा, आपकी salary slips चाहिए होंगी, कुछ country 3 months की required करते हैं, कुछ 4 की, कुछ 6 की required करते हैं, उसके बाद आपकी achievements उस company में हैं, कोई awards हैं, कोई certifications हैं, यह सारी चीजी आपकी required होंगी, आप जितने देनों के लिए जाना चाह रहे हैं, उसका एक noc, no objection certificate आपके employer से required होगा, कि आप वो allow कर रहे हैं, इतनी leaves उस country में इस purpose के लिए जाने के लिए, तो यह आपके job and business से required documents होगे, उसके बाद आपके educational documents, जो भी आपकी achievements, आपके certifications, आपके degrees हैं, उनके documents आपके required होगे, उसके बाद if you're married, तो आपके marital status का proof चाहिए, आपके बच्चे हैं, तो उनके birth certificates चाहिए, school going है, तो उनके school के letters as approved चाहिए, उसके बाद आपकी FRC, family registration certificate जिसे क्याते हैं, वो चाहिए, आपकी MRC, marriage registration certificate, if you're married, तो वो भी चाहिए, उसके बाद आपकी bank statement जैसे मैंने पहले बताया, कि अगर आप business में नहीं हैं, तो आपकी company की bank statement प्लस आपकी personal जो भी bank statements हैं, वो required है, औ अगर आप job कर रहे हैं, तो आपकी personal bank statement required होगी, कुछ country 3 months की require करते हैं, कुछ 4 की, कुछ 6 months की require करते हैं, तो यह requirements आपकी bank statement की होगी, इसके लबाद आपकी assets and properties हैं, like आपके अपने नाम पर कोई property है, कोई plots हैं, residential, कोई commercial, कोई land है, आपके नाम पर assets हैं, कोई गाड़ी है, को any other investments, उनके जो भी evidences हैं, proofs हैं, वो साथ required होगे, इसके लबाद आप इस country में जाना चाहरे हैं, जो सबसी important document है, वो आपका वहाँ जाने का जो reason है, अगर तो आप किसी relative से मिलने जा रहे हैं, आपका कोई sponsor वो आपको उन्होंने भेजा हुआ है, वो required होगा, आप किसी business purpose प जा रहे हैं, इस treatment के लिए जो आपकी appointments वहाँ पर होई होई हैं, जो जो भी evidences हैं, वो documents, so purpose जो भी आपका उस country में जाने का है, उससे relevant वो जो document है, चाहिए वो limitation है, sponsor है, वो required होगा, almost यही सारे documents हैं, जो required होते हैं, visit visa किसी भी country के अप्लाय करने के लिए, इन में उन्हें सी piece का difference हो सकता है, but almost these are the documents mainly required for any big country, अब बात कर लेते हैं, अले topic की, कौन से ऐसे documents हैं, जोने maintain किया जा सकता है, और करना जरूरी है, to get the visit visa of any big country, अब, कुछ documents ऐसे हैं, जो आप maintain नहीं कर सकते हैं, like आपका FRC है, जो family tree है, आपका चल रहा है, वो ही शो होगा, MRC है, वो ही शो ह पासपोर्ट, ID card आप चेंग नहीं कर सकते, educational documents जो education है, उसको चेंग आप नहीं कर सकते, assets, properties अगर हैं, तो आप वही शो करेंगे, आप उसको फोज नहीं कर सकते, तो जो documents आपको maintain करने चाहिए, और जो आप कर सकते हैं, वो दो important documents हैं, दो important चीजे हैं, जो सब से important factors हैं, किस करना चाहरें किसी big country के लिए, तो आपको मैं बता दो कि it is very difficult, market में बहुत सारे शोशे चल रहे हैं, बहुत सारे, I would say, ड्रामे बाद स्वाइब के लोग हैं, social media पे, जो लोगों को misguide कर रहे हैं, कि फ्रेश पासपोर्ट, फ्रेश पासपोर्ट, फ्रेश पासपोर्ट, ज मुझे इस पर वीजा दें, और गरंटी दें, कि वीजा लगेगा, वहाँ पर जवाब देंगे, जी गरंटी नहीं होती है, क्यों, कि उन्होंने हजार लोगों का अप्लाई करना है, किसी एक का फ्रेश पासपोर्ट पे वीजा लगना है, देखें, तुके मोज़े, मिरिकल होते हैं, मैंने ही कह रहा कि कभी नहीं लगता, लेकिन वाइट गो फॉरा ऑप्शन जिसके अदर आपका जो रेशो है, जो चांसे है, बहुत लो हो, सो मेंसे या दो सो मेंसे किसी एक का लग जाना, अगर पॉसिबल है, तो क्या आपका अप्लाई करना चाहिए, आर देट लगी कि उस दो सो के नंबर में आप ही का विजा लगेगा फ्रेश पासपोर्ट के उपर, बहुत रहर होते हैं, और उसके अंदर भी कई बार यह होता है कि पासपोर्ट फ्रेश है, लेकिन बाकी फैक्टर स्ट्रॉंग होते हैं, जिनकी बेस पर विजा लग जाता है, मेरा पासपोर्ट फरेश है, मैंने कहीं का आज तर इन्हें में ट्रेवल नहीं किया, बट मेरी फनाइंचल इतने स्ट्रॉंग है, मेरी क्लोजिंग बैंक स्टेट्मेंट इतनी बड़ी है, इतना फंड्स मेरे पास पड़े है, मेरे असेट्स प्रॉपरटी इतनी है, कि वीजा सब्सक्राइब को यह कॉन्फिडेंस है कि भाई यह बैशक कहीं पर गया नहीं, लेकिन यह कहीं जाएगा, तो यह वापर जरूर आएगा, इसको तो यहां पर इतना कुछ पड़ा हो है, यह वहां पर भाग कर यह हमारे कंट्री में गाइब होकर क्या करेगा, सोशल मीडिय अब 99% जो फ्रेश पासपोर्टी कहानी सुनाई दे रही होती है, वह एक तो फ्रॉड है, वन परसेंट सच है, और उस सच में भी 99% जूट है, जूट ही है कि आपको यह बात नहीं बताई जा रही थी, कि अगर इस बंदे का फ्रेश पासपोर्ट पर लगा है, तो बाकी फ चैलेंज कर सकता है, और इन्शाइला आपको फ्रेश पर लग सकता है, लेकिन उसके लिए बाकी फैक्टर जिनकी तरह में अबाहर हो, उनको स्ट्रॉंक करना ज़रूरी है, अगर आप समझें कि पासपोर्ट भी फ्रेश है, ट्रेवलिंग भी नहीं है, और उसके बाद में बैठा है, पता है किस मूद में बैठा है, और ओवर लुक कर लिए क्यों भी इंसानी होते हैं, कई बार देखी अन देखी उसने अपकी फाइल कर दी और मूद अच्छे मेता, ठक कर को स्नैप लगा दी जाओ भी विजा दे लिए इस बंदे को अच्छा लग रहा है, इ अच्छे मोटे कंट्रीज हैं करीफ के आपके, जाना इतने एक्सपैंसे हैं ना मुश्किल नहीं है ना जएदा मुश्किल है वीजा लेना, राग जुबाई है, कतर है, थालाइंड है, आजरगाईजान है, उसके बाद थोड़ असा डॉक्मेंट्स रिक्वार्मेंट इसा बहुत बड़ा मिसकंसेट्शन है कि मेरा बैंक अकाउंट है, पांचे मेने से जीरो ट्रांजक्शन है, ना कुछ आ रहा है, ना कुछ जा रहा है, पैसे किना रिक्वार्मेंट होते हैं, जी 10-20 लाग पे अकांट में सर्भाद पचास लाग पे रखवाद हुआ, अच्छा आम विजा ओफिसर, इफ यॉर दा विजा ओफिसर, तो मैंड में सब से पहली चीज यह आती है, यार पिछले 6 में से बैंक स्टेट में खाली चल रही है, इसके अकांट के यूज भी नहीं कर रहा है, ना इसके अकांट में कुछ आता है, ना जाता है, एन टाइम पे 50 सब्सक्राइब करना है, तो यह दो फेक्टर्स हैं जिन पर आपने काम करना है, ट्रावलिंग थोड़ी बहुत हिस्ट्री अपनी बनानी है, सेकंड आपने फिनांशल को स्ट्रॉंग करना है, जिस कंट्री के लिए प्लाई करना चाह रहे हैं, तो देखें, एक छोटा सा फ सब्सक्राइब करना है, तो साला साल की पढ़ाई एक्जैम्स यह कुछ नहीं करने भाई यह पता है कि अगर छे मिने की बैंक स्टेट्मेंट है तो छे मिने पर इसकी प्रप्रेशन तो करना है, तो हम क्या करते हैं, आंखे बंद करके धनम जाके जनाब ऐसी जो फेक ड्रम करेंगे किसी और कंट्री के लिए अप्लाए करेंगे आपका एक रिजैक्शन का एक दाख आपके प्रोफाइल पर लग दिया कि इसका फुला जगह से फुला टाइम पर विजा रिजेक्ट हुआ हुआ तो इसलिए कम असकम छे मिने आप अपनी बैंक स्टेट्मेंट को मिन करना बहुत इंपोर्टेंट है क्योंकि यह आपके फनाइंश को शो करता है वीजा ऑफिसर चंद चीजों को बड़ा क्रिटिकली देखता है जिनकी बेस पर वह डिसीजन लेता है और उन में बैंक स्टेट्मेंट और आपके फनाइंश बहुत स्ट्रॉंग होते हैं सो फोकस ऑन बैंक स्टेट्मेंट उसको अच्छे से मेंटेन करना है और अब हम बात करेंगे वीजा अफिसर रिव्यू कि यह सारे डॉक्मेंट्स लगाने के बाद पूरी फाइल सब्मिट करने के बाद जब वह वीजा ऑफिसर के पास जाती है तो वीजा ऑफिसर उसको र प्रूफ करता है देखिए सबसे पहली चीज़ यह समझ लें कि यह बाते हवा में चल रही है मार्केट में यह होटी रहती है हर तरह की बाते हैं कि फुलां कंट्री तो विजा नहीं देता फुलां देता ही नहीं है याद रखिएगा किसी भी कंट्री का जो वीजा ऑफिसर जिसके पास आप की एप्लीकेश्चन वेजा की जाती है वो बैठा है उसे कंट्री ने बिठाया है वीजा देने के लिए इस मकसद के लिए किसी को नहीं बिठाया है विए बैढ़ जाए और आपने वीजेट करने अबने वीजा देना यह बड़ी बात बहुतन बात इसको स पूरी फाइल को ऐसा रिव्यू करें कि जहां आपको कोई गलती कमी कोई लूपोल मिले जहां को ब्लंडर मिले उसको रीजन बना कि आपने वीजा रिजेक्ट अब यह डिफरेंस जुरूर होता है कि कुछ कंट्री बहुत स्ट्रेक्ट स्कूटनी करते हैं और कुछ कंट्री इस population नहीं होते हैं और यह जरू होती है और इन्सक्रेक्षण को झाल्रौ करनी के जिए शुरू फक्रदि नहीं करते हैं यह जरू होता है लेकी अगाल को है कि वीजा ओफिसर वीजा देने के लिए बैठा ने करने के नहीं बैठा एब हमारे end पे क्या है हमारे हाथ में क्या है what we can do to get the visa number one कभी कुई fake चीज ना लगाए number two अपने documents हर चीज proper हो organized हो number three जो checklist उस country की है जितने documents required है उनमें कोई चीज किसी चीज की कमी ना हो number four सब से important बाद कि जितने documents आपके लगे हैं आपकी file में आपकी application में उन सब की synchronization होना जरूरी है means उन सब काफस में link होना जहां एक chain चल रही है आपके documents की आपका profile की आप बता रहे हैं ये करता हूँ ऐसे करता हूँ ये भी है वो भी है पहले ये था ये था वो है वो है और जहां कहीं आपकी एक बात दूसरी बात से mismatch होई आपका एक document दूसरे document से mismatch हुआ जहां एक कड़ी तूट गई वहां पर doubt create हुआ और वहीं पर विजा रिजक्ट है आप ये कहते हैं के जी मेरी पांच लाख रुपे इंकम है जब आपकी bank statement देखता है तो किसी महीने में आपकी transaction में जो पैसे आ रहे हैं जो आपके account में credit हो रहा है वह पांच लाग कहीं तीन लाग कहीं दो लाग कहीं एक लाग कहीं धाई लाग तो यह आपकी बात conflict हो नहीं है तो कह रहा है कि मैं बिजनस करता हूं और मेरी पांच लाग पर मंत average income है चलो बिजनस के अंदर सेम अमाउंट नहीं होती लेकिन पांच average का मतलब यह कहीं सब्सक्राइब करना है यह गलत मकसद से जाना चाह रहे है यह जाएगा और वापस नहीं है जैसे कि मैंने आपको बताया को इस्ट्रक्शन है उसने पूरी assessment करनी है बारिकी से और के अंदर जो उसका purpose होता है वो सिर्फ एक होता है आपके पूरे documents को एट उजी छाटने के बाद वो इस नतीगे पहुंचता है कि क्या यह बंदा हमारे country जिस मकसद के लिए बता रहे है जाकर अपना काम करके वापस आएगा या नहीं है जहाँ से यह डाउट हुआ कि यह और यह जाने का मकसद जूट बता रहा है यह वापस नहीं आएगा वहाँ पर उसको फ्रेट फील होगा यह बंदा गलत है और वह आपका वीजा रिचेक्ट करते हैं सो वीजा ओफिस अपको जो convince करना है वह आपनी documentation से उनके proper organized होने से और उनका आपस में synchronization करने से आप उस जो मैं ड्रॉब कर रहा हूं वो 17,000 अब जब उसकी बैंक स्केटमेंट उठाके देखी जाए तो उसके अंदर सेलरी आ रही है पचास जार कभी चालिस हजार कभी पैंसे जार कभी असी हजार तो वह भी mismatch हो रही है बिसनस के अंदर तो चले आपकी average income पर मन्त हो सकती है प तो जिस डेट की आपकी service lips है उसकी डेट को वह बैंक स्टेटमेंट के साथ देख रहा होगा मैच करके क्या इतनी amount इसके account में आ रही है क्या नहीं आ रही है तो यह वह चीजें है जिने आपने visa officer की नजर से देखना है कि अगर I'm the visa officer and I'm going through this file तो मैं क्या-क्या नुक्स नि लगना है और जो लास्ट हमारा topic है वो है what if your visa is refused और आपने visa application submit कर आई दो ही काम होने है या visa लगना है या visa refuse होगा लग गया तो वावा बहुत मुबार्य को आपको in advance लेकिन अगर refuse हो गया अब क्या है सो हर बार मैं एक बात करता हूं that is not the end of the world visa refuse हो गया कुछ countries बहुत अच्छे हैं जो आपको detailed reasons देते हैं refusal के कुछ नहीं देते हैं लेकिन आपको समझ आ जाती है कि क्या mistake होई होगी या आप किसी expert को discuss करके वह आपको highlight करके दे सकता है कि what were the reasons क्या भजवात हो सकती है आपकी visa application के refusal के आप उन्हें overcome करें उन weak areas पर काम करें उन चीज़ों को improve करें और you can apply again अब यह तो होगी बात हो situation में कि आपका visa refuse हुआ है कि you always have the doors open आप ऐसा कभी ना करें कि यह visa refuse हुआ और उसी प्रोफाइल जा ठक करके apply कर देगा अगें मैं कहा हुआ हो जिन reasons पर refusal हुआ है उनको identify करें उन पर काम करें ट्रेवलिंग स्ट्रीप पर हुआ है कि जब कि ट्रेवलिंग कोई नहीं है तो अब थोड़ी बहुआ ट्रेवलिंग बनाए और apply करें financials पर हुआ है तो financials पर काम करें और बनाए कोई और documents पर सैटिसफाइड नहीं करें और उनके साथ reapply करें and there are chances you'll get the visa but उनके लिए क्या जिन लोगों का visa ban हो गया जिनकी application सब्मेट होने के बाद visa officer ने सर्फ refuse नहीं किया बलके साथ दो साल पांच साल दस साल या lifetime का ban की नबाब गया पहले तो यह समझ लें बैन होता कि बैन तब होता है कि visa officer आपकी file से satisfy नहीं था यह तो इस पेस पर तो normally refuse होता है लेकिन satisfy ना हो होने की वजुहात यह थी कि उसको आपके documents fake लगा आपका profile fake लगा आपने चंद fake documents का सहारा लिए मैंने पहले documents की point पर आपको बताया था कि आपने हर चीज़ जैन्वन लगानी है maintain करके बनाए लेकिन जैन्वन लगाए fake ना लगाए fake documents जूट fraud यह चीज़े visa officer कभी accept नहीं क यह चीज़ भी बहुत common है मेरे पास आए दिन कई लोग आ रहे हैं हमारे इसी पिंडी इसलामबाद नहौर की market से कि सर फुला जगा से मैंने apply कराया था और मेरा ban लग गया तो यह मैं आपको बताता चलूँ ban लगने में आपका कोई कसूर नहीं है ban लगने में उस consultant का कसूर है जिसने जाली और फेक दो नमबर डॉक्मेंट्स लगाए है और आपका केस सिर्फ रिफ्यूज नहीं कराया बलकि आपको ban भी लगवा दिया है और ban लगने के बाद अब आपके reapply के doors open नहीं है close हो गया है until then जब तक आपका वह ban जितने साल का खतम नहीं होगी तो ban की सू करेंगे एक अच्छे strong reasons के साथ के मेरा ban लगा था that was not uh intentionally by mistake यह वो हो गया था तो वह उसकी तलग स्टोरी है but still not the end of the world ban की सूरत में भी दुनिया खतम नहीं होई बहुत बड़ी दुनिया भाई एक country से refuse हुआ दो से हुआ बड़ी दुनिया बड़ी होई है बहुत बड़ी बड़े countries है so at the end इसको हम conclude करते हैं कि visit visa बहुत सारे मकसद के लिए apply होता है एक limited time के लिए होता है आपको जा के उस time प है जमानत है कि आपको visa मिलने के chances बहुत हाई हो जाते हैं और documents की बेस पर ही visa मिलना होता है चंद countries है जो interview भी लेते हैं जिसमें आपकी interview appearance आपकी communication भी matter कर रही होती है तो उसके अंदर उसका factor भी आ जाता है और कुछ documents ऐसे हैं जिनको maintain करना बहुत जरूरी है जोने आप जर Allah visa officer जब उसको review करेगा so he she will be coming back with a good response if you have done hard efforts on your file और Allah ना करे अगर उसके बाद भी refuse होता है reject होता है बहन होता है तो फिर भी there are so many other options available so best of luck for all of you जो भी visit visa कहीं कभी apply करना चाह रहे हैं आप जरूर apply कीजिए धयान से apply कीजिए and अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं कीजिए ताकि इस important video से बहुत सारे लोगों की जो विज़े पीज़ा अप्लाई करना चाह रहे हैं उनकी help हो सके और वो different frauds से problem से mistakes से बच सकें Thank you Allah है कि बड़र